स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने OPPO A1K या फिर किसी भी ओप्पो फ़ोन में आपका यदि टॉर्च काम नहीं कर रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा टॉर्च है, यदि आपका ये टॉर्च काम नहीं कर रहा है तो इसका सॉल्यूशन क्या है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिएगा। साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। और दोस्तों आपको बता दूं कि यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि आपका टॉर्च यदि काम नहीं कर रहा है, ठीक है, तब आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप एक बार आप चेक कर लीजिए कि आपका कैमरा इनबिल्ट ख़राब हुआ है कि नहीं। उसके लिए आपको कैमरा ओपन कर लेना है और फ्लैश लाइट ऑन करके आप फ़ोटो खींच के देखिएगा, या फिर वीडियो में फ्लैश लाइट ऑन करके वीडियो रिकॉर्ड करके देखिएगा आपका कैमरा काम करता है कि नहीं और फ्लैश लाइट काम करता है कि नहीं। यदि आपका फ्लैश लाइट काम नहीं कर रहा है उसमें, तब प्रॉब्लम ये हो सकता है कि आपका इनबिल्ट जो मदरबोर्ड में आपका कैमरा लगा हुआ है फ्लैश लाइट, वही फ्लैश लाइट जो है वो फ्यूज़ हो चुका है, ठीक है। ये कारण में आपको टेक्नीशियन के पास जाके बदलना है। यदि दोस्तों आपका फ्लैश लाइट काम कर रहा है, फ्लैश लाइट आपका कैमरा में काम कर रहा है, वीडियो में भी काम कर रहा है, तो उसका मतलब आपका, आ, यहाँ पे सेटिंग्स में गड़बड़ी है। तो आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे जाना है और सेटिंग्स पे जाने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स पे जाना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे शो होगा बैकअप एंड रीसेट, उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग पे जाना है। अभी आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में जितना भी सेटिंग्स है वो सारे सेटिंग्स को आपको कंपनी से जो सेटिंग्स आता है उसमें आपको कन्वर्ट करना है। उसी, उसके लिए आपको सिस्टम रीसेट करना होगा, ठीक है। ये सिर्फ सिस्टम आपका रीसेट होगा, सिस्टम का सेटिंग आपका रीसेट होगा, ठीक है। डाटा वगैरह कुछ भी नहीं जाएगा, तो घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे आप रीसेट सिस्टम सेटिंग में क्लिक करके अपना सिस्टम को रीसेट कर दीजिएगा। रीसेट करने के बाद में आप अपना टॉर्च को चेक करके देखिए, यदि आपका हार्डवेयर का प्रॉब्लम नहीं है, मदरबोर्ड का प्रॉब्लम नहीं है, आपका लाइट फ्यूज़ नहीं हुआ है, तब तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। Thanks for watching.